अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Tera Waada. Ayeza जो खुशी खुशी अपनी ससुराल आई थी कि अब आकर यहाँ पर सबका दिल जीतेगी, लेकिन उसने जो नौकरी छोड़ दी तो सास साहिबा पहले ही दिन बोल पड़ी, तुम्हें नौकरी पर जाना चाहिए, इतना पढ़ी लिखी हो, इतना पढ़ने लिखने का भला क्या फ़ायदा, तुम्हें तो बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है। और फिर साथ ही साथ सुना दिया कि तुम अगर जॉब नहीं करोगी तो इस घर में रहने का कोई फ़ायदा नहीं, तुम हो या ना हो मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अब आहिस्ता ही आहिस्ता आयज़ा के सामने शायान की हकीकत खुलने लगी है कि शायान उसे मोहब्बत तो करता ही नहीं, वो तो सिर्फ पैसा चाहता है, दौलत चाहता है, और आयज़ा की नौकरी की वजह से ही तो उससे मोहब्बत का ड्रामा रचाया। दूसरी तरफ अब अब सारा जॉब छोड़ने के बाद काफ़ी रिलैक्स है। अब अली भी उसे बहुत टाइम देने लगा है क्योंकि वो प्रेग्नेंट भी है। सुबह जब सारा सो रही थी तो उसके तकिए के पास लाकर गुलाब का फूल रख दिया। साथ ही सारा की जो आंख खुल गई तो गुलाब का फूल देखते ही खुश हो गई और फिर अपनी खुशी का इजहार करने लगी। ज़िंदगी की हर सुबह अगर इतनी ही खूबसूरत हो तो ज़िंदगी कितनी हसीन हो जाए ना। तो अली जो सारा को चाहता ही बहुत ज़्यादा है, वो तो यही चाहता है कि वो सारा की ज़िंदगी फूलों से भर दे, उसकी ज़िंदगी की हर सुबह को वाकई हसीन कर दे। लेकिन रेहान नामी कांटा जो दरमियान में आ चुका है तो अली उससे काफ़ी इंसिक्योर फील करता है। एक तरफ सारा जो कुछ मुतमिन हो चुकी है तो दूसरी तरफ नगीन पर दुखों के पहाड़ टूट रहे हैं। सास साहिबा नगीन से खुशी का इजहार करती है, मैं बहुत खुश हूँ क्या हर कार तुमने शहीर को उसकी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका दिया। तुम्हारा बहुत ज़र्फ़ है बेटा, तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। लेकिन नगीन ही जानती है कि उसके दिल पर क्या गुजरती है, किस लिए उसने दूसरी शादी की इजाज़त दी। सारा भी नगीन की हालत को देखकर काफ़ी परेशान रहती है, लेकिन कुछ कर नहीं सकती। दूसरी तरफ बिलाल जो बहुत ही मज़े से अपने घर में सोफे में बैठा अपने फ़ोन से खेल रहा था कि पास ही टीवी चल रहा था जिस पर खबर चलने लगी कि इस बिलाल नामी शख्स ने बहुत सी ज़िंदगियों को ख़राब कर दिया, लोगों को गलत मेडिसिन्स दी, एक्सपायर मेडिसिन्स दी, जिसकी वजह से बहुत सी ज़िंदगियां जाँ बहक हो गई। इस इंसान को करप्शन के केस में पकड़ा जाएगा, कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी। अब तो बिलाल जो ये सब कुछ सुन रहा था चौंक कर खड़ा हो जाता है। अब उसे साइम की हर बात याद आएगी कि साइम उसे रोका करती थी कि ये गाड़ी कहाँ से ली, घर नया कैसे लोगे, ये सेट कहाँ से आया गोल्ड का। तब जाकर बिलाल तो कुछ नहीं सुना करता था, सिर्फ बीवी की माना करता था। अब जेल की सलाहों के पीछे पड़ा बिलाल अपनी बीवी और बहन के रवैये का मुआजना खूब कर सकता है। उसे समझ आ जाएगी कि कौन सा रिश्ता उसके साथ वफादार है। और फिर ये बहन ही तो होगी जो मुश्किल वक्त में बिलाल का साथ देगी, क्योंकि शाहिर काफ़ी पावर रखता है और साइम ही बिलाल को जेल से रिहा करवाएगी। दूसरी तरफ सारा जो कि मेके आई थी और मारिया भी यहीं पर थी, तो वो अली को फ़ोन करती है कि मुझे पिक करने आ जाइए। तो अली भी उसे लाने की हामी भरता है, ठीक है थोड़ी देर तक आ रहा हूँ। इतने में यहाँ पर अब रेहान भी आ गया।
तो मारिया और माँ उठकर किसी काम से चले ही जाते हैं तो रेहान से अब सारा बात करने लगी, तुम जानते हो ना चाहते हुए भी तुमने मेरी ज़िंदगी को दुखों से भर दिया। हर वक्त ये खदशा लगा रहता है कि अली कहीं तुम्हारी वजह से बदगुमान ना हो जाए।
तो
रेहान कहने लगा, पहले भी तुम्हारी खुशी के लिए ही कदम उठाया था, अब भी बोलो क्या करूं, इस बारे में क्या कर सकता हूं मैं? अली को मैंने तसल्ली देने की कोशिश की तो थी। तो अब सारा कहने लगी, एक एहसान करो मुझ पर, जैसे पहले सब छोड़ छाड़ कर चले गए थे अब भी चले जाओ ना। तो अभी ये बातें हो ही रही थी कि अली आ जाता है। अली सारा और रेहान को यूं अकेले बैठे देख बातें करते बहुत जेलस हो जाता है। सारा तो जल्दी से अली के साथ आ जाती है और अली सारा पर गुस्सा भी करता है। अली घर भी आया तो सारा पर काफ़ी खफा है, जिस पर सारा अपनी सफाई में कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं, जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं। अम्मी और मारिया पास ही बैठी थी, कुछ देर पहले ही वो उठकर गई और रेहान मेरे लिए वहाँ पर नहीं आया था, अम्मी से किसी काम के लिए आया था। तो अली फिर गुस्से से कहने लगा, जो तुम कह रही हो ऐसा ही होना चाहिए, वरना। अब यहाँ पर वरना कहा तो सारा भी बोल पड़ती है, बात मुकम्मल करे ना, क्या वरना, वरना क्या होगा। अब अली जो इतना गुस्से में है तो होप्स हो यहाँ पर सारा की तबीयत ख़राब हो जाए और अली फिर जल्दी से उसे हॉस्पिटल ले जाता है, जहाँ पर शहीर साइम का चेकअप करवा रहा है। साइम और शहीर दोनों ही अली को हॉस्पिटल में नज़र आएंगे तो अली एकदम से चौंक जाएगा कि ये इस लड़की के साथ आखिर क्या कर रहा है। आखिरकार शहीर और साइम के रिश्ते की हकीकत भी तो खुलनी है, हो सकता है कि वो अली के हाथों ही खुले। अली को ही सबसे पहले शहीर और साइम के रिश्ते के बारे में मालूम पड़े। लेकिन फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है कि यहाँ पर सामने कौन आया है? ज़रूर कमेंट्स में आप भी बताइएगा। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।